Arbaaz Khan ने हाल ही में शादी की। अरबाज खान की ये दूसरी शादी थी। सबसे बड़ी बात, अरबाज खान शौरा से छह सात महीने पहले ही मिले थे और छह सात महीनों में रिलेशनशिप के बाद उन्होंने शादी भी कर ली। ये सबसे fast relation moving into marriage है। लेकिन बात करें अरबाज की एक्स वाइफ Malaika Arora की, तो उन्हें Arjun kapoor को डेट करते करते कम से कम सात साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक Malaika Arora ने शादी नहीं की है। अब जब अरबाज ने शादी कर ली है तो मलाइका ने भी मन बना लिया है शादी करने का। यही कारण है कि अपने लेटेस्ट interview में Malaika Arora ने खुलासा किया है कि वो शादी करने के लिए तैयार है। मलाइका से पहले जब भी शादी के बारे में पूछा गया तो वो यही कहती नजर आती थी कि जब समय होगा तब हो जाएगी, मैं अभी शादी करने के लिए जल्दबाजी नहीं करना चाहती हूँ, मैं चीजें समझ रही हूँ, चीजें देख रही हूँ। लेकिन अब मलाइका ने स्ट्रेट जवाब दिया है कि मैं शादी करने के लिए तैयार हूं, बस कोई शादी के लिए कहे। यानी कि मलाइका के इस जवाब से पता चलता है कि मलाइका तो शादी करने का मन बना चुकी है, लेकिन शायद Arjun kapoor अभी तक उस लेवल पर नहीं आए हैं कि वो मलाइका को एज अ वाइफ स्वीकार करे या मलाइका को एज अ वाइफ रख पाए। शायद इसीलिए Arjun kapoor ने अभी तक मलाइका को शादी के लिए नहीं कहा है, क्योंकि मलाइका तो ये कह रही है कि उन्हें शादी के लिए जैसे ही बोला जाएगा वो शादी करने के लिए तैयार है। मलाइका हाल ही में फराह खान के एक शो में पहुंची और वहीं पर मलाइका ने अपनी शादी को लेकर यह जवाब दिया है। मलाइका के इस जवाब के बाद लोगों का कहना है कि क्योंकि उनके ex husband Arbaaz already move on हो चुके हैं और उन्होंने शादी कर ली है, इसीलिए अब फाइनली मलाइका ने भी शादी का मन बना ही लिया है। हालांकि Arjun kapoor Malaika से शादी कब करेंगे, मलाइका को शादी के लिए कब प्रपोज करेंगे, ये कहा नहीं जा सकता, क्योंकि हाल ही में Arjun kapoor जब कॉफी विद करण में पहुंचे थे और उनसे पूछा गया था कि शादी के बारे में आपका क्या इरादा है, तो वहां पर भी Arjun kapoor इस बात को टालते नजर आए और कहते नजर आए कि मलाइका नहीं है साथ में तो रिलेशनशिप के बारे में अकेले बात करना अनफेयर होगा।